हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome to our channel. Friends, ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है अगर आप कर रहे हैं JEE Mains व NEET 2021 एग्जाम्स के लिए तैयारी। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे JEE Mains Exam Date क्या हो सकती है, NEET की एग्जाम डेट क्या हो सकती है और एग्जाम में आपको क्या नया पैटर्न देखने को अब की बार मिल सकता है। उससे पहले फ्रेंड्स, मैं आप सभी के साथ एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहूँगा। फ्रेंड्स, अगर आप क्लास टेंथ में हो और प्रिपरेशन कर रहे हो आईआईटी जेईई 2023 के लिए, तो इंडिया का largest and best learning platform Unacademy आप सभी के लिए लेके आया है क्लास 10th boot camp, जो कि 13 दिसंबर से 19 दिसंबर तक चलेगा। और फ्रेंड्स, इसके लिए रजिस्ट्रेशन आज से ही होना स्टार्ट हो गए हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है। और अगर आप फ्रेंड्स रजिस्ट्रेशन करते टाइम EXAMINFO जो स्क्रीन पर आपको कोड दिखाई दे रहा है वो डालते हो तो आप इस बूट कैंप के अंदर बिल्कुल फ्री में एनरोल कर जाओगे। तो फ्रेंड्स, इस बूट कैंप के अंदर आपको 22 एजुकेटर्स मिलके आपके 30 सेशन लेंगे, जिसके अंदर आपके आईआईटी जेईई से जुड़े सभी डाउट दूर कर दिए जाएंगे और फ्रेंड्स आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स के बेसिक कंसेप्ट भी दूर कर दिए जाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका नाइनटीन्थ ऑफ दिसंबर को 12 से 3 बजे के बीच में स्कॉलरशिप टेस्ट होगा, जिसके अंदर आप टॉप प्राइज जीत सकते हैं। अगर आप टॉप 3 रैंक लेकर के आते हैं तो 2 ईयर के लिए आईआईटी जेईई प्लस सब्सक्रिप्शन आपको बिल्कुल फ्री मिल जाएगा। मतलब कि आप 2 साल के लिए आईआईटी जेईई की प्रिपरेशन बिल्कुल फ्री कर पाओगे। अगर आपका रैंक 4 से 20 के इन बिटवीन आता है तो आपको दस हज़ार रुपये के अमेजन वाउचर और 21 से 50 के बीच में रैंक आता है तो आपको तीन हज़ार रुपये तक के अमेजन वाउचर गिफ्ट के रूप में मिलेंगे। यहाँ पर जो है आप पूरा शेड्यूल नोट कर सकते हैं। 13 दिसंबर को ये बैच जो है 12 बजे स्टार्ट होगा अनाउंसमेंट के साथ, जो नमो कॉल और समीर सर करेंगे, जो बताएंगे आपको इसके अंदर क्या क्या मिलने वाला है। फिर जो है आयुष राठी सर और अरिंदम सर आपको जो है बताएंगे ट्रांजिशन कैसे होगा टेंथ क्लास से प्लस वन के अंदर क्या क्या चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे, स्कूल और कॉलेज लाइफ में क्या क्या डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा, कैसे आपको अपनी आईआईटी जेईई के लिए प्रिपरेशन स्टार्ट करनी है, सब कुछ आपको यहाँ पर बताया गया है। शेड्यूल आप पूरा पूरा नोट कर सकते हो। इसके बाद फ्रेंड्स आपको जो है नाइनटीन्थ ऑफ दिसंबर को स्कॉलरशिप टेस्ट देकर के वहां पर टॉप रैंक लाने की कोशिश करनी है। फ्रेंड्स, अभी हम बात कर लेते हैं JEE Mains और NEET 2021 एग्ज़ाम के बारे में। जैसे फ्रेंड्स आप सभी जानते हैं JEE Mains का एग्ज़ाम 1 मंथ लेट होगा, ये बात आप सभी जानते हैं। और मोस्ट प्रोबेबली जो तारीख बताई जा रही है वो 15 फरवरी है फ्रेंड्स। तो आप अगर अपनी तैयारी कर रहे हैं तो 15 फरवरी के लिए ही आप अपनी तैयारी करिएगा। हो सकता है फ्रेंड्स 2 या 3 दिन पहले भी हो जाए और हो सकता है 2 या 3 दिन बाद भी हो जाए, लेकिन आपको जो है 15 फरवरी के अराउंड अपनी तैयारी कंप्लीट कर लेनी चाहिए। तो आपके पास मैं बात करूं यहाँ पर 2 महीने बचे हुए हैं और 2 महीनों के लिए आपकी क्या स्ट्रेटेजी रहनी चाहिए वो भी हमने हमारे चैनल पर बता रखी है। और फ्रेंड्स बात करें NEET 2021 Exam Date के बारे में, तो ये एग्ज़ाम अभी तक वैसे कुछ बोला तो नहीं गया है, लेकिन जहां तक हमारा मानना है कि आपका ये एग्ज़ाम भी 1 मंथ लेट ज़रूर होगा, क्योंकि फ्रेंड्स काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स ये डिमांड कर रहे हैं कि सिलेबस रिड्यूस किया जाए, लेकिन सिलेबस रिडक्शन के बारे में कोई विचार नहीं है एनटीए का। तो इसी के अकॉर्डिंग लग रहा है कि 1 मंथ आपका NEET का एग्ज़ाम भी डिले ज़रूर होने वाला है।
अब बात कर लेते हैं फ्रेंड्स एग्जाम पैटर्न क्या रहने वाला है। तो JEE Mains का जो जनवरी में एग्जाम होना है उसका पैटर्न आप सभी जानते हैं कि क्या रह सकता है। ये साफ साफ बोल दिया गया है कि 75 क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, आपको करने होंगे टोटल, जिसमें से 90 क्वेश्चन में से टोटल 90 क्वेश्चन होंगे, जिसमें से आपको 75 क्वेश्चन ही करने होंगे। ये सही है या गलत है फ्रेंड्स, ये आप कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। बाकी मेरे ओपिनियन से ये सही नहीं होगा, क्योंकि अगर ये हो जाता है तो कट ऑफ जो है इतनी ज़्यादा हाई चली जाएगी कि जो है एक नॉर्मल एवरेज पढ़ने वाले स्टूडेंट्स जो है कट ऑफ से काफ़ी दूर चला जाएगा। और फ्रेंड्स बात कर लें इसके अटैम्प्ट की, तो ये बोला गया है कि आपके फोर अटैम्प्ट्स किए जा सकते हैं वन ईयर के अंदर, जनवरी, फरवरी, अप्रैल एंड मई। तो फ्रेंड्स ये कहीं हद तक अच्छी बात है कि चार अटैम्प्ट किए जा रहे हैं, लेकिन फ्रेंड्स दो से अचानक बढ़ाकर चार कर दिए गए, ये कैसे हो सकता है? सबसे पहले एक ही अटैम्प्ट हुआ करता था, उसके बाद फिर दो किए गए, अभी जो है चार करने की बात की जा रही है। इसके बारे में कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दें। और फ्रेंड्स इधर बात कर लेते हैं आपकी NEET एग्जाम 2021 की। तो यहाँ पर ऐसा आ सकता है कि आपके 210 क्वेश्चन आपकी बार पूछे जाएंगे, जिसमें से 180 क्वेश्चन ही आपको करने होंगे। मतलब ये है फ्रेंड्स कि आपके जो है इसी मैं बात करूं बायोलॉजी की, तो आपको 100 क्वेश्चन दिए जाएंगे, जिसमें से आपको 90 करने होंगे। इसी प्रकार 45 क्वेश्चन की जगह 55 क्वेश्चन दिए जाएंगे केमिस्ट्री और फिजिक्स में, जिसमें से आपको 45 क्वेश्चन ही करने होंगे। तो फ्रेंड्स अगर ऐसा होता है NEET के अंदर, तो आपने अभी अब की बार भी देखा है 2020 के अंदर कि सिंपल थोड़ा सा ईजी लैंग्वेज दी थी पेपर की, उसके कारण कट ऑफ कितनी ज़्यादा हाई चली गई है। तो फ्रेंड्स अगर 210 क्वेश्चन दिए जाते हैं तो आपकी कट ऑफ कितनी ज़्यादा हाई जा सकती है। तो ये सही नहीं होगा और मैं तो नहीं चाहता कि NEET के अंदर ऐसा होना चाहिए। अगर ऐसा हो जाता है तो फ्रेंड्स आप ये लगा के चलेगा कि 650 मार्क्स आने पर भी आपके लिए गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेना मुश्किल हो जाएगा। आप क्या सोचते हैं इस बारे में ज़रूर बताइएगा। और फ्रेंड्स सबसे बड़ी बात जो NEET स्टूडेंट्स के साथ आती है वो ये है कि इनको जो है केवल एक ही अटैम्प्ट दिया जाता है। इनके लिए अटैम्प्ट क्यों नहीं बढ़ाए जा रहे हैं? JEE Mains और NEET में पहले एक एक ही अटैम्प्ट हुआ करते थे वन ईयर के अंदर, लेकिन JEE Mains के अंदर फिर दो अटैम्प्ट कर दिए गए, जिससे कि मांग उठी कि NEET के अंदर भी दो अटैम्प्ट किए जाने चाहिए। लेकिन ऐसा कोई भी कदम नहीं उठाया गया और सिर्फ ये बात का दिलासा दे दिया गया कि 2021 के अंदर आपके दो जो है चांस आपको दिए जा सकते हैं। लेकिन 2020 का सेशन इतना लेट हो गया कि ये बात जो है किसी ने उठाई नहीं 2021 के अंदर टू अटैम्प्ट्स की। लेकिन अभी जो है JEE Mains के अंदर दो अटैम्प्ट्स की बजाय चार अटैम्प्ट दिए जा रहे हैं, लेकिन NEET के ऊपर अभी भी कुछ नहीं ऐसा बोला जा रहा है। तो NEET के सभी विद्यार्थी यह भारी नंबर पर डिमांड कर रहे हैं कि NEET के अंदर एटलीस्ट दो अटैम्प्ट तो दिए जाने चाहिए।
वो हो सकता है फरवरी और मई में दे दी जाए तो बहुत अच्छा है, जिससे कि वो एक ही सेशन के अंदर पार्टिसिपेट कर पाएँ और उनका जो है कोई भी ईयर ख़राब न हो। तो फ्रेंड्स, आप क्या सोचते हैं, क्या दो अटैम्प्ट मिलने चाहिए NEET एग्जाम के अंदर? क्योंकि JEE Mains और NEET एक लेवल के एग्ज़ाम हैं तो NEET के स्टूडेंट्स के साथ अन्याय नहीं किया जाना चाहिए। तो फ्रेंड्स, आप क्या सोचते हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और फ्रेंड्स, अपनी जो है प्रिपरेशन अभी से शुरू कर दो, अगर आपने अभी तक नहीं की है और कर रखी है तो उसको थोड़ा और तेज़ कर दो, क्योंकि एग्जाम के अंदर समय बहुत कम है। ये चार महीने NEET के लिए बहुत कम पड़ेंगे आपके लिए। तो फ्रेंड्स, आप जितना ज़्यादा हो सके उतना तेज़ी से अपनी तैयारी जो है शुरू कर दो। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.